आज हम सुनेंगे डेट का हिबानी 3rd September 2021 का शाकार हिंदे मुरुविग आज बाबा स्मृति दिलाने के लिए आते हैं बाबा समझाते हैं बचे आपस में एक दो को बाब की याद में रहने का इशारा देते शाब्धन करते उन्नोति को पाते रहो ये भी एक फर्मूला है ये भी एक बीदी है ये भी एक सिस्टेम है रुहानी सिस्टेम श्री बाबा का ये एक नया बीदी है बाबा समझाते हैं आपना उन्नोति करना है तो एक दो को बाब की याद में रहने का इशारा दो शब्धानी दो बाबा समझाते हैं बाबा के एते हैं तो यह उसका भी करिलान होगा तो आपका भी करिलान होगा प्रशनों है बाप समान नलेस्पुल बनने वाले बच्छों की जीवन की मिक्षोधारणा सुनाओ तो रोज रोज बाबा हमें नया मौर दिखाते हैं नया जीवन का एक कहानी समझाते हैं तो जो बच्चे बाप समान नलिस्फुल बनने वाले हैं उनका जीवन के मुख्ष धरना तो हो सकता है क्या क्या हो सकता है उत्तर बबा समझाते हैं वो सदईबो मुस्कुराते रहते कभी भी किसी बात में उन ऐसे भी अभी नलिस्पूल अर्धत रोना प्रूफ बनते हैं, कभी किसी बात में अशंती नहीं होते हैं, उन्हें ही सर्गों की बत्षा ही मिलती हैं, जिन रोया तिन खोया, रोने वाले अपना पद गवाते हैं, ये भी बाबा ने एक बहुत सुन्दर ये बीधी का टाइट नहीं हैं, तो अठत अशंत नहीं बनना है, तो वो लक्षम जिस आत्मा का रहेंगा, वो बापसमा नालिस्पूल बनेंगे, और सर्गों में उच्पत प्रप्त करेंगे, आज का सुन्दर गीत हैं, तुम्हें पाके हमने जहां पालिया हैं, जमी तो जमी क्या, आस्मा पाल कितना सुन्दर हमें स्मिती बबा देते हैं, और अनुभव से हम ये गीत गाते हैं, ये गीत का अर्थों भी हम समझाते हैं, समझते हैं, ओम शांती, मीठे नीठे बच्चों ने अपना ही गाया हुआ गीत सुना, वक्ति में हमने गीत बनाया, अभी इसका हम अर्थों समझ और समझाते हैं, बच्चे जानते हैं, हम बहुत के बाप के सामने बैटे हैं, स्टुडेंट हो करके, तो बच्चे कहते हैं बाबा, आपसे जो विश्यो की बच्रही पाई थी, वो अब फिर से पा रहे हैं, यह हमारा फिलिंग हो रहा है बाबा, यह हमारा अनुबव हो रहा ह सतियुग में तो ऐसे नहीं गाएंगे यो संगम पर ही तुम गा सकते हो ये संगम पर ही बाबा समझाते हैं इस सरीर दरा तुम ये अभी करिलनकरी कर्मा करते हो प्रणद बनाएंगे सतियुग के लिए घर में बेठे अथवा नकरी करते हुए तुम जानते हो कि हम बहुत के बाप से बहुत का बर्षा फिर से ले रहा है ये फिर से शब्दों हमें बहुत बड़ा हमें बहुत शक्ति देने वाला है संटर पर भी शब्दनी मिलती है न कि बाप को याद करो और हम विश्यो के मालिक बन रहे हैं यो याद रखो इसलिए तो लक्षपिन अरेन का जो हमार कोई बाबा के इसका चित्र बना करके अपने जयब में रखो ये बहुत सुन्दर स्मृति आएगा कोई नई बात नहीं हम कलपकलप बाप से विश्यो की बद्शाही लेते हैं इतना सुन्दर अनुभाब बाबा समझाते हैं ये 5000 साल का हिस्ट्री जियोग्राफी तुमारे नहीं और वो तो है निराकर आत्माव का बाप शिबाप आत्मा निराकर है तो परमात्मा बाप भी निराकर है आत्मा को निराकर तब कहेंगे जब तक साकारी रूप नहीं लिया है जब तक परंधाम में है जब तक हमें इस दुनिया में नहीं आया तब तक आत्मा निराकर है और सरीर में आगाया तो हम जीवातमा है तो बच्छे जान गए है हम बहुत के बाप से यह नलेज सुंद रहे हैं यह कितना रुहानी नलेज आत्मा को सुखुन देने वाला रुहानी टीचार हमें परा रहा है एक दो को शब्धनी देने के लिए बाबा के ये बाबा का जो रूल से है ये सब को कोई बार कोई भूल जाते है माया बहुतों को भूला देते हैं इसे लिए शब्धनी दो पहले यो रूहानी शब्धनी मिलती है बहुत के बाप की याद में ही सब रहते हैं और इशारा देते हैं आत्मा अभिमानी भावो और बाब को याद करो वो है पतित पावनबा और वो सम्मुक बैट कहते हैं बचे मुझे याद करो ये बाब का सबसे बरा इस समय का सबसे बरा साब्धानी को हो शिक्षा को हो और प्यार को हो बाबा समझाते हैं कितनी सहज युक्ती हैं मन मना भबा अक्षर भी है पर उन्तो जोग कोई समझे इतना दिन तो हम शाश्कुतों स्लोग पढ़ते आये हैं बाबा समझाते ये तो प्रैक्टिकल बात इस समय तुम समझते हो ये तुमारा लिए तुम सहज समझने का बात है याद की जात्रा शिकलाने वाला एक ही बात है तुम बच् जिस्माने जात्रा तिर्थ पर जाना और हम जिस्माने जात्री नहीं है हम है रूहाने जात्री ये अपने को आत्मा समझ करके परमधाम चले जाना शुक्ष्म बतन में चले जाना नया दुनिया में चले जाना तो इस याद से ही विकर्म बिनाश होंगे तुम विकर्माजि करे तो पहुत संदर बनाए आत्मा को जो तुम विकर्माजित बनते हो एक है विकर्माजित संबद बाबा कहते हैं दूसरा है विक्रम संबद और फिर विकर्म सुरू होते हैं तो राबंद रज्य सुरू हुआ और विकर सुरू हुआ तो इसलिए विकर्माजित संबद कहते ह द्रापर से अब तुम बिकर्म जित बनने का पुरुशाट कर रहे हो इस समय संगम यूग में जब तुम शुद्रों से ब्रह्मन बनते हो बिकर्म को जित प्रप्त करते हो वहाँ सत्य युग में कोई विकर्म होता नहीं वहाँ राबन भी होता नहीं दुनिया में यो कोई नहीं जानते तुम बाप दरा सब कुछ जान गए हो न इस समय तुम्हें पुन्न कर्म करना है सत्य युग में इसका प्रालब्द तुम्हें भोगना है बाप को ही नलिज़ फुल कहा जाता है तो बच्चों को ही नलिज़ देंगे न बाप और किस के लिए बाप और बच्ची का ही ये सारा दुनिया का खेल है गाड फदर का नाम भी चाहिए ये दुनिया वरे बहुत हो का पस गाड पदर का कोई एक्च्चियल परिचोई नहीं है नाम रूप से नियारा थोरी ही होता है निराकर कहो देते है तो इसका मतलब ये नहीं उनका कोई नाम नहीं उनका कोई रूप नहीं उनका नाम भी है उनका रूप भी है पूजा करते हैं उनका नाम है शी वही पतित पावन ज्यान का सागर है सब तो इसका तो कर्तिबो एक साथ हम मिलाएंगे तो सभी का वो जो सागर है आत्मा याद करती है उस परमपिता परमात्मा बाप को आत्मा बाप की महिमा करती है वो शुक्षंति का सागर है बाप तो जुरूर बच्शा ही देंगे बच्चों के लिए ये बाप को आना है जो होकर जाते हैं उनका यादगार बनाते है संसार में तो एक शिबाबा ही है जिनका गायन भी होता है और पूजा भी होता है इसले बाबा समझाते हैं शिब बाबा ऐसा कौन सा कर्म करके गिया जो दोनों यादगार शिब बाबा का है गयान का भी और पुजन का भी लिंग बना करके उनका पुजा करते हैं उनका गीर रचते हैं उनका महिमा गाते हैं जो रूब वो सुरीड़रा करते हैं तब तो उनका गयान होता है तो वो एम प्रिगर्वों में आते ही नहीं, वो सदई वपुज जो है, बाप कहते हैं, मैं कभी पुजारी नहीं बनता हूँ बचे, मैं पुजा जाता हो, पहले पहले तुम मेरी आबिवेचरी पुजा करते हो, पुजारी लोग मेरे पुजा करते हैं, सते युग में तुम्हेरा कोई होता ही नहीं भक्ति मार्ग में मुझ पतित पावन बाब को तुम याद करते हो पहले पहले आवेविचारी भक्ति उस एक की ही होता है शिब लिंग बना करके तो उनका बहुत नाम देते हो बहुत उचे-उचे स्थान पर उसका मंदिर बनाते हो फिर तुमारा सुरू हो जात होता है बेविचारी भक्ति उसएप collaborators को भी वह शिब पावा विश्यो का मालिक बनाते हैं वह डिगरी भवा समझाते हैं ब्रह्मार्य शरश्यों को भी पहला नंबर का दाना बनाते हैं वक्ति का कितना विस्तार है बात मत पुछो बीज का कोई विस्तार नहीं बीज तो चोटा है और ब्रिक्षों का कितना विस्तार होता है तो वह अगे वक्ति है ब्रिक्ष और ज्यान है बीज बाप कहते है मुझे याद करो और बर्षे को याद करो मुझे याद करो मैं बिंदू हूँ मैं बीज हूँ बस जैसे जहर का विस्तार होता है वैसे भक्ती का भी बहुत विस्तार होता है कितना करोगे तो लाइफ तो बहुत शॉर्ट है ना Life is very short. तो घ्राइन है बीज, बीज में चली आओ. जब तुम को घ्राइन मिलता है, तो सद्धुती को तुम पाते हो, तुम को कोई मात्हा नहीं मरना पढ़ता है, जब घ्राइन मिल जाता है, तो तुमें कोई अपसूस नहीं रहे ता, कुमें तो कोई डिप्रेशन नहीं रहे था, कोई तुमें टेंचन नहीं रहे था, तुम तुमें कोई चिंता, तो करने का कोई जरूरी नहीं, तुम ब्यागंपर के बद्शाहों बन जाते हो, ज्यान और भक्ती है न, साथ साथ बाबा समझाते हैं, सतियुक्त्रेता में भक् दो हम भुगते हैं कोई दुख नहीं हम भक्ति करे क्यों आधा कल पर यो भक्ति का जार चलता है द्रापर और कली यूग सब धर्मों वालों की अपनी अपनी रसम रिवाज है एक का साथ दुसरों का नहीं मिलता भक्ति तो कितनी बरी है बार बार बाबा समझाते हैं कितना भ साउत में नहीं मिलेगा ग्यान तो सब के लिए एक है बस मन मना भगो बाबा कहते हैं यह कोई विराइटी धर्म का बात नहीं सभी तो बाबा का बच्चा है सभी के लिए एक ही एक ही बाबा उपाय बताते हैं एक ही ग्यान है मन मना भगो जैसे भी करके अपने को आत्म समझ क करके बाबा का साथ रिलेशन्स जोरो संपर्क जोरो और बाबा के सतनाता यूरो अल्फ बाप को याद करो बाप को याद करेंगे तो बर्शा जुरूर याद आएगा बर्शा का बिस्तर तो हो जाता है ना बिस्तर हो जाता है कोई क्या बनते है कोई क्या बनता है तो वो होती है हद की जाइदा बाबा समझाते हैं हद दुनिया में भी लौकिक बाप से बहुत जाइदा मिलता है संपत्ति मिलता है बर्षा मिलता है उसका भी बहुत प्रकर को कौालिटी होता है यहां तुमको बहुत की जागिर मिलता है बहुत की जाइदा तुम्हें याद परना चाहि बहुत का बर्षा भारत बशियों को देते हैं जहाँ कोई पार्डिशन नहीं होगा जहाँ कोई लिमिटेशन नहीं होगा जन्मों भी उनका इहां ही काया जाता है भारत में ही वो अबतरन करते हैं यो इस ड्रामा में अनादी नूद है तो ये हर कल्पो में शिबाबा इस भारत में ही आकर के अबतरन करेंगे तो ये भारत उनका बार्ट प्लेज है जैसे भगवान उचते उचे है वैसे भारत खंडो भी उचते उचे है भारत का महीमा बहुत उचा है भारत भले आज कंगाल बने है लेकिन बहुत उच्छा मोहिमा होता है सारे विश्यों का समने भारत एक फिलोसोफी है जहां बाप अकर सारा दुनिया की सद्गुति करते हैं तो सबसे बरातिक तो हुआ ना भारत कहते हैं हे गटफदार हमको अपने घार ले चलो भारत के उपर तो सबका लाव है प्यार है तो बाप भी भारत में ही आते हैं अब तुम मेहनत कर रहे हो गोपी बल्लब के गोप गोपिया तुम हो ये भी बहुत खुशी आना चाहिए गोपी बल्लब के गोप गोपिया और अपना वो चित्रों समने लना चाहिए मैं सायंग खुदा से, सायंग परमात्मा से मैं राश कर रहा हो इतना सुकुन मिला है, इतना इनार पावार मिला है सत्यूब में गोपगोपिया की कोई बात नहीं रहेती है इस समय संगम पर जब हमें खाजाना मिलता है ज्यान का शक्ति मिलता है वहां तो कायदे उनुशर राजाई चलती है कायदे उनुशर चरित्रो कृिष्नो के है नहीं बाबा समझाते हैं, यह बहुत डीब बात है बाबा समझा दुनिया वाले तो पिष्णों का पीछे पागल हो जाता है लेकिन बाबा समझाते हैं पिष्णों का कोई चोरित्र है ही नहीं चोरित्र तो एक बाप का है क्यों उनका चोरित्र कितना बरा है देखो सारी पतित स्रिष्टी को पावन बनाने के लिए बच्चु क पीछे कितना मेहनत करता है पूरा संगम यूग बच्ण का पीछे ये direction देते जाते हैं यूग कितनी चतुराई है कितना चतुराई से एक एक बच्ण को उठाके लाना और आप 주men बनाना ये बाबा का कितना मेहनत का काम है इस समझा मुणू श्रमत्र अजा मिल जीसे पापी है देखो बाबा समझाते हैं जब बच्चे ऐसा बन जाता है ऐसे अजामिल जैसे पापी आत्माओं को आप समन बनाना ये कोई माशी का घर नहीं है मुनिश्यों समझते हैं यो सादू आदी स्रश्टचरी है बाप कहते हैं उन्हों का भी उद्धर मुझे करना पड़ता है वो भी मेरी बच्चे हैं लेकिन तुमारी समने वो सजावट करके अपने को बहुत उचा रखता है लेकिन मैं जानता हूँ उनका अंदर कितना खाली है जैसे तुम एक्टर्स हो बाप भी एक्टर है तुम चराश्य जन्मों लेकर पाट बजाते हो वो भी क्रेटर डिरेक्टर मुख्ष एक्टर है शिप बाबा कभी रूल को हमें समझना चाहिए आपना रूल भी समझना चाहिए करन करावन हर है न वो करते नहीं वो कराते हैं क्या करते हैं, पतितों को पावन बनाते हैं, ब्रह्मादरा ज्यान सुनाते हैं, बाबा कहते हैं, तुम मुझे बुलाते हो, आकर हे परमपिता, आकर हमें पावन बनाओ, हम पतित हो गई, हम बैचैन हो गई, हमें चैन के दुनिया में ले चलो, मैं भी इस पार्ट में बंदा दिया है, तो ड्रामा उनुशर मेरा भी इसमें बन्धाया मन है ऐसे कोई कहो न सके यह ख्यूअ बना खब बना, तो यह तो अनादी बना बनाया ड्रामा है इनका आदी मद्दो अन्टो है नहीं, प्रलळुए होती नहीं तो बाबा कोई बार हमें समझाते हैं ये दुनिया जो भक्ति में दिखाते हैं प्रड़ाय हो गया, कृष्णो पिपल का पत्ता पर अंगोटा चुस्ते चुस्ते आया, तो ये कभी नहीं होता, ये कृष्णो से दुनिया कैसे जनारेट होगी, आत्मा अभिनाशी है, कभी बिनाश नहीं हो सकता, इनक पाड़ भी अभिनाशी मिला हुआ है, ये बहुत का ड्रामा है ना, बबा के ते ड्रामा तो तुम देखते हो, और ड्रामा को अब समझे, ये तुम हो पाड़ है, ये तुम्हारा शिक्षा है, नाच्शल में बाब बेट समझाते हैं, इसका तो विस्तार बहुत है, ये तो पुकारती ही है वतित पाबन आओ आकर हमको वतित से पाबन बनाओ सो तो बरबर आते हैं गिता सर्वश अस्रमई शिरमणी है भगवान ने ही गिता सुनाई है अच्छा सहज राज्युकाप शिखाया तो प्रश्ण उठता है वक्त लोग भी पूछेंगे तो बाबा स समझाते हैं इसके उत्तर भी तुम्हें बहुत सुन्दर साफ रीती से देना चाहिए यह भी तुम जानते हो बाबा तुम्हें समझाया बाबा आती ही है कल्पों के संगम पर जबकि आखर पाबन दुनिया नहीं अस्धनी स्थापन करते हैं सत्य युग में तो कोई बन कंचन का या सरीर मिलते रहेंगे कॉल्पो के संगम में ही कुम्भो का मेला लगता है बबा कहते है ये कुम्भो मेला पुरुना कुम्भो मेला आत्मा परमात्मा का आत्मा परमात्मा तो अलग रहे बहु काल ये सुन्दर मेला लगता है जब बीच में आया सद्गुरु दला तो ये लौकिक दुनिया में भी कुम्भो का मेला बारो सल बाद लगता है पुर्ण कुम्भो तो ये बरा कुम्भो का मेला पांच हाजर साल बाद लगता है यह शुक्ष्म समझने का बात है यह है आत्मा और परमात्मा का मिला वो तो कुम्भो होता है नदी और सागर का वाजाकर के सबी एकटा होता है तो कोई पदप्रिश्ट होकर के मरते भी है कितना कई गंदगी होता है कितना कुछ होता है तो बाबाने कहते हैं तो बास्तव में कुम्भो तो इसको कहते हैं जब आत्मा और परमात्मा का सही मिलन होता है जबकि परमपिता परमात्मा आकर सब आत्मों को पावन मना करके ले जाता है यह पुरुन कुम्भो कल्पो की आयू लंबव तो करने से ही मुनिश्य मुझ गए है तो बस्तव में संगम यू कौन सा है कुम्भो किसको कहते हैं अभी तुम समझते हो तुम्हारा सामने यह तो बहुत क्लियार हो चुका है तुम्हारी मेगाजेन जो निकलती है उनको भी तुम बच्चे समझ सकेंगे और कोई नहीं समझ सकेंगे बाबा ने कहा तो बाबा ने कहा लिख दो जो कुछ हुआ पांच हजर बर्षो पहले मिसल नाथिंग नियो बाबा समझाते हैं ये समझो लिख दो बरावरा अक्षर में लिख दो ये दुनिया में जो कुछ होता है ये तो नया कुछ नहीं कि नाथिंग नियो बार बार होता रहता है जो recording एक बार हो गया तो कितना बार चलाओ वो तो चलता रहेगा जो 5000 बश्च पहले हुआ था वही अब repeat होता है तो किसको भी यह समझाना हो तो आकर समझो समझना हो बाबा कहते हैं ऐसा अफार करो भायो और बेहनो तो यह कल्पो का यह संदर समय में यह मेला लगता है और भगवा ना करके तो यह अधात्मिक पार सबको समझाते हैं ऐसे इसे जुक्तिया और अपनी चाहिए हम आगबर में क्या डाले तो यह भी तुम लिख सकते हो यह महाभरत लराई कैसे पाबंदुनिया का गेट खुलती है इस पर टपिक बनाओ इस पर चर्चा करो और लोगों को अफर करना है आकर भायों और वहनों समझों गट फदर से बाठ राइट लेना हो तो आकर के लोग ऐसे इसे विचार्शागर मन्थन करना चाहिए तो वो लोग स्टोरी आधी बनाते हैं वो भी ड्रामा में नोध है वो ऐसा करेगा वक्ती बले वक्ती करेगा स्टोरी बनाने वाले स्टोरी बनाएंगे जो पार्ट बजाते हैं तो बेश देब ने भी ग्रामा प्ले नो शासरवादी बनाए है उनका भी ये पार्ट है पार्ट ही ऐसा मिला हुआ है उनको तो ये कहानी बना करके तो जो उनको शक्षक कर में मिला तो वो गीता उसमें घुसाने का तो ये महाभरत नाम दे करके अंदर में गीता तो घुसा करके ये सबकस हमने प्रेजन करने का उसका भी पार्ट है अभी तुम ड्रामा को समझ गए हो ना फिर वो ही ड्रामा रिपीट होगा अभी तुम आये हो, फिर से ज्यान सुनते हो, तुम जानते हो, फिर से ये लक्ष्मिनर्ण का रज्य होगा, बाकी सब दर मुखालाश हो जाएंगे, अभी तुम नलिस्फुल बन रहे हो, समझाते हैं बाबा, छोड़ी छोड़ी बातों को, बाबा बहुत अच्छा रही थी, कोई बच्चों में कोई confusion ना रहे है, कोई शंक्षय ना रहे है, ऐसा बाबा क्लियार करके समझाते हैं, बाबा तुमको आप समनलिस्फुल बनाते हैं, तुम जानते हो, आधाकल पहम पिस्फुल रहेंगे, कोई प्रका की अशंती नहीं रहेगी, सतियुक्त्रिता में, वह इसको तुम्हें मैनेज करके जाना, मैनेज करते जाना, गयान भी है ना, अम्मा मरे तो भी हलुआ खाना, तो बीबी मरे तो भी हलुआ खाना, जिन रोया तिन खोया, ये भी बहुत सुन्दर स्लोगान बाबा बनाया है, और बच्चों के लिए जान चक्षु देने के पती कभी मरता भी नहीं तो फिर रोने की क्या दरकार है जो रोने प्रूफ बनते हैं वही बत्षाही लेते हैं बत्षाही यह भी एक क्वालिटी हमें होना चाहिए इस समय रोना प्रूफ जैसे रेइन प्रूफ फायर प्रूफ ऐसे हमें रोना प्रूफ बनना है बाकी तो प ऐसा ऐसा पुर्शक करते हैं, अगर बाबा से तो ये श्यार करें, तो बाबा भी इसका सुन्दर उत्तर दे देंगे, तो बाबा बता देंगे, बच्चों को पिछारी में शबशक्षकर होगा, जैसे स्कूल में सभी को मालूम पर जाता है न, हमने कितना पराई किया, कैसे प बाबा कहते हैं, ये कौन बनेगा, जो कालबी बाबा ये माला का बत बताया, एक है गाले का माला, एक है जपने का माला, एक है पुझा करने का माला, तो इसका रुन्रो माला कहते हैं, विश्नो माला कहते हैं, रुद्रो माला कहते हैं, जब पिछारी के दिन होते हैं, तो ब इनको मालूम पर गया है वो तो तो रफ्तार जो रफ्तार से वो प्रूशर्ट करते हैं समझते हैं हम फलानी सब्जेक्ट में ना पाश होंगे ऐसा भी स्टुडेंट है तुमको भी मालूम पर जाएगा चार सब्जेक्ट में कौन सा हमारा कौन सा सब्जेक्ट में हमरो इतने से हैं बहुत कहते हैं हमारा बच्छों में मोह है वो तो निकालना ही होगा बाबा समझाते हैं यह तो नहीं यह रहने से तो तुमें कोई फाइदा नहीं होगा मोह रखना है एक में बाकी ट्रस्टी होकर शमालना है कहते भी है न तो यह सभी कुछ बाबा ने दिया है तो फिर ट्रस्टी हो करके चलो, अगर मानते हो यह संतान भी बाबा का है, ध्हन भी बाबा का है, तो उनको बाबा का अमानत समझ करके चलो, ममत तो निकाल दो, कुछ का कोई बीमार हुआ, कुछ मृत्तु हुआ, तुम रोते की हो, बाप खूत आकर कहते हैं, इससे ममत तो निकाल दो, समझो, यह सब उनका है, उनका है, उपर वला का है, परमात्माह का है, तो उनकी मत पर ही चलो, उनको करजों में ही, उनके करजों में ही लग जाओ, और कुछ नहीं करो, अभी नश सबसे जस्ती रिगार्ड है, जो कुमारी कण्या है, बापा समझाती है, तो यह भारत का एक बहुत बड़ा संपदा है, वो बहुत बड़ा संपदा है, आगे चल करके, वो बहुत बड़ा शेवा करने वाली है, कण्या कर्म बंदन से फ्री रहती है, तो बच्चों को तो ल लोकिक बाप की बर्षा नहीं पाती है, तो यहां इस बाप के पास, male female का कोई भैद नहीं, बाप आत्मा उको बेट समझाते हैं, आत्मा को संपती देता है, यह ना male है ना female है, आत्मा का कोई gender होता नहीं, तो बाप समझाते हैं, तुम जानते हो, हम सब ब्रदार से हैं, बाबा आकर सब बात समझाते हैं, शिबाबा है निराका, उनकी पुजा भी करते हैं, शुमनत का मंदिर बनाया न, द्यापर योग में सबसे बरा आलिशान मंदिर बनाया, कोहिनोर हीरा से मंदिर बनाया, शिबलिंग बनाया, यो अभी तुम जानते हो शिबाबा ने आकर क्य कि इसलिए उनका regard हम रखते हैं सबसे उचा सबसे महंगा तो पत्थर से उनका शिबलिंग से आते हैं क्यों उनका यादगार मंदिर बनाया है क्यों बनाया है यो भी तुम समझते हो ऐसा कलन करी कर्म दुनिया में कोई नहीं कर पाते हैं वो बाबा जैसा निश्काम शेवादरी कोई नहीं है कलपो कलपा ऐसा ही होगा तो हमारा तो बिलिप सिस्टेम पक्का हो गया ड्रामा में नोद है सो रिपीट हो रहा है बाब को आना ही है पुराना दुनिया का बिनाश होना ही है कोई अप्शुष की कोई नहीं इगर्वादर है यह खCould नहेत हैं नहीं सबका खोन होगा नहीं तो कोई किसका खोन करे संसार में आज दिन भी उनको फाशी में पाशी की साजा मिल जाता है ऑब किसको पकरेंगे अंतिम्शमय तो प्रकृतिक अप्दाइये होंगी यह बॉम परेगा यह खोन होगा य ये तो natural calamities आनी ही है, बिनाश्टो होना ही है, अमरलुक मृत्व लोक के अर्थों को भी कोई जानते नहीं, अमरलुक और मृत्व लोक बबाब समझाते हैं, मृत्व का करूबार ही चलेगा, अमरलुक में हमरा लाइफ का गरांटी रहेगा, कोई अकाले मृत्व नहीं होगा, तुम जानते हो, आज हम मृत्व लोक में हैं, कल हम अमरलुक में होंगे, सतियुग में होंगे, इसलिए हम ये पराई परते हैं, आज पराई काल्दराजाई, मुनिश्टो घोर अंधियारे में हैं, उनका कोई लक्षन नहीं, कोई टार्गेट नहीं, तुम ग्यान अमरित पिलाते हो, हाहा कर, फिर सो जाते हैं नेंद में, सुनते भी हैं, बहुत कब आप बर्षा दे रहे हैं, तो यह वही महावारत की लराई है, जिससे सर्गों का गेट खुलने वाला, लिखते भी हैं, बहुत अच्चा, यह ज्यान कोई दे नहीं सकता, हम मानते हैं, बस यहां बाबा का बात सुन करके, हाहा करते हैं, बहुत अच्चा, बहुत अच्चा करते हैं, अपने जिबन में अपलाई नहीं करते हैं, वो तो कुम्ब करन जैसा है, तुम कहो सकते हो, तो लिख कर तो देते हो, परन्तु ऐसे नहीं, फिर जाओ तु घर में, जा करके सो जाओ, इ मुख्षो चित्रो नहीं फिर भी बाबा समझाते इस मौफिख सो मत जाना बाबा किसको भी तुम समझा सकते हो तो समझाने की बरी जुक्तिया चाहिए तो ऐसा जुक्ति वाला बच्चा निकालना चाहिए बाबा किये भच्टे अपने दुकानों में भी पैसा देते हैं ये भी एक सोधा है और बाबा का ज್ञान लेकर के जाये ये तो अभिनाशी सोधा है तो ये भी सच्चा सोधा है इसमें तुम बहुत उका कहिलन कर सकते हो इसमें लज्जा की कोई बात ये नहीं कोई कहते हैं बिखे बने हो तो कोई हाशी मज़ा करते हैं बोलो अरी प्राजापिता ब्रह्मा के कुमार कुमारी तो तुम भी हो तुम जानते नहीं हो बाबा नई स्रिष्टी रचा रहा है पुराने के आग लगने वाली है तुम भी जब भीखे ना बनो तब तक सर्ग में जा नहीं पाओगी कितना भी तुम भ इबारों में चित्र लगा सकते हो चैरिटी विगिंज एट होम पहले पहले उनका करिलन करना है बाबा कहते है अब कोई देहोधरी को याद नहीं करो शिप बाबा को याद करो तो जिससे वर्षा मिलता है मुनिश्य तो बिचारे मुझे हुई है न तो बताना है डिटी वर जत्तो पाना है नर्से नारायन बनना है तो आकर बनो अफरिंग चल रहा है यह दुनिया में भी अफर चल रहा है लोग कितना दोरते वागते है तो ये भी अफर चल रहा है नर्से नारायन बनने का अच्छा मेठे मेठे सिकिलदे बच्छो पृति माद पिता बाप दादा का याद, प्यार और गुड मॉर्निंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्छों को नमस्ते, हम रूहानी बच्छों की रूहानी बाप दादा को भी याद, प्यार, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते. नमबर वान धरणा एक बाप में ही शुद्धो सच्चा मोहो रखना है उसे ही याद करना है दहोधरियों से ममत तो निकाल देना है ट्रस्टी होकर समागना है यह एक एक पायंट हमें दिल में नोट करना है सारा दिन हमें प्रैक्टिस करना है करते करते वो आपना बन नमबर दो बिकरम जिद लनना है इसलिए कर्म इंद्रियों से कोई भी बिकर्म ना हो इसका बहुत बहुत ध्यान रखना है व्रबने का टार्गेट ही रखा है इसलिए कर्म तो करना परेगा बर्दा, शक्षी पन की सेट दरा, शक्षी पन, शक्षी दरश्टा हो जाओ, शक्षी पन की सेट दरा, तरिशनी शब्दों को शमाप्त करने वाले मश्टर त्रिकाल दर्शी भवख, इसका अर्थो है, इस ड्रामा में जो कुछ भी होता है, उसमें कल्लन भरा हुआ है, करिलन समया हुआ है, बाप का साथ और हाथ हैं तो अकरिलन हो नहीं सकता, ऐसे शान की सेट पर रहो तो कभी परिशन नहीं हो सकते शक्षिपन की सीट परिशनी शब्दों को खतम कर देनी है इसलिए त्रिकाल दर्शिबन प्रतिग्य करो कि ना परिशन होंगे ना परिशन करेंगे तो ये बहुत बड़ा हमारा ये धरणा जुक्तो बात है आज का स्लोगान है अपनी सब कर्मों इंद्रियों को अडर प्रमान चलाना ही सरज्य अधिकारी बनना है तो ये हम आज सारा मुर्णी बहुत ध्यान से सुनी है अभी हम समान लेंगे में शक्षी द्रश्टा आपमा ह ओ शन्टी